खेलो दोस्तो मैं राज और राज इंडक्शन में आपको स्वागत करता हूं दोस्तो आज का वीडियो का टोपिक रहेगा वो आपका इंडिक्सा चार्जर को पर में लेगा तोस्तो मेरे पास एक इजूम का चार्जर रिटेर होनी के लिए है 18 MPR का है उसी टोपिक पे है सबस आपने दोस्तो एकदम आपको निव टाइप में चार्जर दिखेगा दोस्तो अभी वारांटी पीडियेड में है लेकिन क्या होता है वारांटी में दोस्तो टाइम लगता है तो कस्टामर को जल्दी चीए क्योंकि उनका गारी क्या होती है अगर चार्जर नहीं रहेगा त तो सबसे पहले इसमें प्रॉब्लम किया था दोस्तो मेरे पास जब आया था रिपेर होने के लिए तो इसमें दो मॉस्पेट लगता है दो मॉस्पेट दोस्तो यहां पे खराब थे एक मॉस्पेट तो दोस्तो यहां पे शॉट हो गया था और दूसरा मॉस्पेट दोस्तो ओ protection दावर बोलते हैं तो यह दोनों डायोड में से दूस्तों एक डायोड को निकाल दौसरी दूस्तों क्या होता जो आपका driver और MOSFET के gate के बीच में जोड़नी के यहाँ पर रजिस्टेंस लगता है ड्राइबर से जो पल्स चलेगी इस रजिस्टेंस के माध्यम से MOSFET को on करेगी साहे ताली सुम का ठीक है जी यहाँ पर देख सकते हैं डीप में रजिस्टेंस लगा था यहाँ पर पूरी तरिका से जल गया था और यहाँ पे दोस्तो दो MOSFET है तो एक MOSFET का रजिस्टेंस जल गया था और दूसरा थो SMD पैकेज में लगा था यहाँ पर देख सकते हैं कुम आप लोगे को यहां पर करना चाहता हूं elles तो दोस्तों आप यहां पर फोकस करेंगे सब से पहले हमारे चार्जर में power supply अलग से बना हुआ है अलग से नहीं के मतलब आपको आपको इहां वेल्री इसको सप्लाई कहां से आगि। यहां से DRC पार और कि paillart सप्लाई कि संप्लाई कि बनी हो बना है । पावर कि आपने चारजर में क्या होता है minute कि हमारा जो मेन सेंसिंग का यहां पे जैसे मेन सेंसिंग करता है हम डिरेक्ट क्या करते हैं बैक्टरी से सप्लाई दे देते हैं और यहां पे दुस्तो अट्टो कॉपलर का कलेक्टर को इमिटर सोट कर देते हैं तो माइक्रो कॉंट्रोलर को क्या पता चल जाता है कि मेन आ र यह जब तक तक में नहीं लगाएंगे, तब तक 25 25 آइसी यहाँ नहीं होगा, क्योंकि मेरे सप्लाई से यहाँ आँ होगा, सप्लाई से सचों सब्भ guidelines यहाँ पर व्ल्टेज हैं होगा उसके बाद on होने के बाद में तभी आपका 11 नमबर पीन से और 14 नमबर पीन से मॉस्पेट के लिए पल्स भीज़ेगा ठीक है अब हम सबसे पहले क्या होता है दोस्तों आपको बताओ ठीक है यहां से ग्राउंड पकड़ लेते हैं और यहां पे दोस्तों देखेंगे स सबसे पहले तो 35-25 आइसी के हमारा एक 15 नमबर पीन पे आपका सप्लाई नहीं आ रहा है तो इसका मतलब क्या है दोस्तों हमारा 35-25 आइसी अभी ओफ पोजिशन में है और कब होगा जब हम में देंगे तब ओन होगा ओ कैसे तो सबसे पहले यहां पी हम देखेंगे सबसे मैं इसको सप्लाई देता हूं यहां से जैसे प्रम्यों सप्लाई सब्सक्राइब inya हमरी और थे नियसे सबस्का करके दिखा देता हूं अब आप देख सकते 30 वhos तो जैसे इसके 13V आया, अभी दुस्तों क्या होगा, इसके दस नमर पीन पर देखेंगे तो यहाँ पे 0V है, अभ यहाँ सह हमारा राले ओन ह्वाँ और प्ल्स हमारा सुरू हो जाएगा जैसे 11 नमर पीन, तो उसकता हरो, ल guid Wick pass wax आयों तो यहां फे दुस्तो ड्राइबर चे दो पल्स आउट होगा दोनों मोस्पीट के लिए हाई दोनों मोस्पीट के पास आ रहा है कि लिए दोनों मोस्पीट पर सेमuna है और लिए है हम इसको डियोसित्श चेक करके आपको बताएंगे तो सब्से पहले दूस्तो आपको मैं डियोसो पर फोकस कराऊगा मैं यहां पर सबसे पहले मैं डियोसो को आन कर देता हूं और डियोसो को आन करने के बाद में दूस्तो अभी आप देख सकते हैं कि जो हमारा डियोसो है अभी यहां पर वल्टिज मेक्सिमम जीरो है और यहां पर दूस्तो फि हमारा 5 वोल्ट का है तो दूस्तों जैसे जैसे पल्स होगा यहां जैसे जैसे यहां पर पल्स बनेगा वह आपको यहां पर चेक करके भी दिखा देता हूं सबसे पहले दुस्तों हम यहां पे क्या करेंगे ग्राउंड ले लेते हैं और मॉस्पेट का दुस्तों हम यहां से गेट पे चेक करेंगे ठीक है जी तो यहां पे आप देख सकते हैं कि हमारा दियो सो में फोकस किजिए तो सबसे पहले दियो सो पे आप देखेंगे तो हमारा maximum voltage 10 volt है ठीक है और इसका जोस्तों voltage peak to peak 20 volt है और frequency दोस्तों 78.5 hertz की यहां पर देख सकते हैं dipty cycle दोस्तों 50% यानि 50 50% of 50% dipty cycle ले एक MOSFET पर दूसरी भी MOSFET पर आपकी same to same होनी चाहिए तो यहां पर हम चेक करेंगे दूसरी MOSFET पर तो पहले MOSFET पर हमारा जैसे voltage maximum था 10 volt, peak to peak voltage 20 volt था यहां पर dipty cycle भी हमारा 50 hertz की है यहां पर देख सकते हैं dipty cycle भी हमारा 50% है स्वरी 50% बता रहे हैं और frequency दोस्तों यहां पर हमारा 16.5 hertz बता रहा है ठीक है जी तो हमारा frequency भी दोनों पर same होना चीए ओके यहां पर देख सकते है फिक्वेंसी भी सेम होना चीए और ड्यूटी साइकल भी हमारा समझ लेजिए सेम होना चीए हमारा कहने मतलब क्या दोस्तों यहां पर हमारा समझ लीजिए कि ड्राइबर से पल्स आके हमारा गेट पर आ रहा है हम इसमें मोस्पेट लगा सकते हैं अभी आप लोक को बता हुँ हमारे पास पहले 48N2 लगाता है छो मोस्पेट इसके उपर निंबर नहीं मिला लेकिन दोस्तों इसका ये म कह दो रहा है कितना देसी ले रहा है सी ले रहा है Real मठ्षीर सिर्प बीडियो बनागे बताता हूंग अब दोस्तों आपको font 가ने है कि इन धुन को लगा दिया मुच्टि लगाने के बाद दूस्तों दोनों के सीटर को थेख करने इस सिख करें सेम ही ठीक जी अब सब से करेंगे, इसको मेल देंगे. तो सबसे पहले इसको सीरीज में देते है. हमारा इस सीरीज है. और पोजीशन में सीरीज रहाएगा. जैसे इसको आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे paarल कन बलब टीछ होने लागा तो हमारा यहां पर कृसे हैं वहारा किस्क्राइबोंब भी抗या तो सबसे पहले दिख सकते हैं कि हमारा एमपीyeah घismopow आपरिफेने लिए सामने कर देंग ढ़े में आना सब्सकेंट जो अडिकेटर इसलिए सबस्क कर देंग रहे हैं कि इसके वज़य Mum सब्क। हुआ है में कि मुष्पेट और जो इसके चकर बर्बहुत कराब था करेंगे कैसे पर करेंगे कि छोटी-छोटी खरायब है कि नहीं फराब है मोस्पेट होता है तो क्या होता है कभी-कभी जो मोस्पेट को फित बोलते हैं और रजिस्टेंस पापको चेक करना होता है उसके बाद दूस्तों दिरेदेदेदे पैंटीस पचीस आईसी मोस्ट लगाने से पहले 14 नंबर बीन और 11 नंबर बीन पे आपको पल्स आउट हो रहा है कि नहीं हो रहा है को मुल्टी मीटर से भी आप चेक कर सकते हैं वोल्टे जो आपको जैसे 5.5 मिला वैसे आप कंफर्म कर सकते हैं बाकी दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगागा तो वीडियो को लाइक किजेगा और आपको जनकारी के लिए बताया तो दोस्तों मालीजिए अगर आप विलासपूर 36 गड़ के आजपास में हैं चार्जर रिपेरिंग करवाना चाहते हैं तो आप दोस्तों मेरे स्वाप मनी कंप्लेक्स हट्री चौक में मेरे स्वाप है एसिक्स वहाँ पर आके आप चार्जर रिपेरिंग करवा सकते हैं कंट्रोल रिपेरिंग करवा सकते हैं इन्वाटर इसी का पीसे भी इन्वाटर तो दोस्तों सब यहां पर रेपेरिंग हमारे पास हो जाता है बाकी दोस्तों वीडियो देखने के लिए दिल से धहनवार मैं राच